Hi friends, very good morning, नमस्ते, जय हिंद, खमागणी, जयपुर। मैं देवेंद्र सिंह राठौड़ और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Vinayak builders and developers. दोस्तों, अभी आप देख सकते हो ये है Ansal सुशांत सिटी और इसके अंदर ये आप देख सकते हैं सौ वर्गज के डुप्लेक्स हैं, सेमी डुप्लेक्स, जो कि Jda अप्रूव्ड है और 90 परसेंट लोनेबल है। ये आप देख सकते हो। अगर इसकी साइज़ मेज़रमेंट की बात करें तो 18 बाई 50 साइज़ है इसकी। और डिस्टेंस वाइज बात करें तो रेलवे स्टेशन जयपुर जंक्शन से अप्रोक्सीमेटली 16 किलोमीटर डिस्टेंस है। वहीं पर अगर हम बात करें मेन कालवाड़ रोड से तो हार्डली वन किलोमीटर डिस्टेंस है इससे। और वहीं पे अगर मैं 200 feet bypass Ajmer Delhi express highway से बात करूं तो 8 किलोमीटर डिस्टेंस है और लोनेबल प्रॉपर्टी है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो दिए हुए नंबर पे कॉल कर सकते हैं। तो चलते हैं, अभी मैं इस की पूरी डिटेल्स बताऊंगा, बने रहें वीडियो के अंत तक। अगर अभी आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। और ये जो मकान है ये Ansal सुशांत सिटी के अंदर है, Jda अप्रूव्ड है और 90 परसेंट लोनेबल है। पानी, बिजली, सब कुछ सुविधाएं हैं यहाँ पर। और ये आप देख सकते हैं तकरीबन 10 डुप्लेक्स हैं जो कि अंडर कंस्ट्रक्शन में है। और यहाँ पर आप देख सकते हो प्लस्तर का काम चल रहा है इसका। और आप देख सकते हैं अभी हम चल रहे हूँ, मैं विजिट कराता हूँ इसका। ये आप देख सकते हैं पूरा प्लस्तर वगैरह हो रहा है। और ये आप सामने देख सकते हैं यहाँ पर ये रैंप है और रैंप से आगे ये पार्किंग, पार्किंग में यहाँ पानी का टैंक है। और ये देख सकते हैं आप यहाँ मीटर बॉक्स लगेगा। और सामने की तरफ देख सकते हैं ये 30 फीट रोड है और ये सामने फ्रंट बेडरूम है जिसके लिए बालकनी छोड़ी हुई है और फ्रंट मेन एंट्रेंस है ये। ये देख सकते हैं आप, ये है जीना, स्टील की रेलिंग और ग्रेनाइट का जीना होगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये अभी अंडर कंस्ट्रक्शन में है तो आपको कुछ कम समझ में आएगा, लेकिन मैंने इसलिए इसको दिखा रहा हूँ ताकि, क्योंकि अगर मैं इसका वेट करता फिनिशिंग तक का तब तक सेल हो जाते। तो ये जैसे ही मैंने अंदर गया हूँ आप देख सकते हैं हॉल है, एक बिग स्पेशियस हॉल, काफ़ी बड़ा हॉल है, पंद्रह बाई पंद्रह साइज़ का। और ऊपर आप देख सकते हो फॉल सीलिंग है। और ये है ये देख सकते हैं आप, ये किचन, मॉड्यूलर किचन बनेगा पूरा। और इसी के साथ में इस साइड ये है मास्टर बेडरूम। ये देख सकते हैं मास्टर बेडरूम बहुत ही बड़ी साइज़ है इसका, 12 बाई 14 साइज़ का बेहतरीन बेडरूम है और ऊपर फॉल सीलिंग लगाई जाएगी। वहीं पे आप देख सकते हैं अटैच्ड बाथरूम है इसमें और वार्डरोब के लिए जगह छोड़ी हुई वार्डरोब बनेगी। और ये पीछे की तरफ वेंटिलेशन के लिए डक छोड़ा हुआ है। ये आप देख सकते हैं पूरा डक है, जबकि काफ़ी रोशनी आती है। और इसी के साथ आप देख सकते हैं मैं वापस हॉल में आ चुका हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हॉल के साथ ही आप देख सकते हैं ये है किचन। अगर इसकी मकान की फेसिंग की बात करें तो वेस्ट फेसिंग मकान है, जिसका वास्तु के अकॉर्डिंग ये किचन बनाया हुआ है और प्लेटफार्म वगैरह है। ये आप देख सकते हैं फ्रिज के लिए स्पेस दिया हुआ है। तो इस तरह से बेहतरीन ये काफ़ी स्पेशियस मकान है जो कि सौ वर्ग गज में। और ये देख सकते हैं आप, ये है कॉमन टॉयलेट बाथरूम। ये देख सकते हैं बाथरूम की टाइल्स वगैरह लग चुकी है और सीट अभी लगी नहीं है। तो ये वेंटिलेशन के लिए भी जगह है। और अभी देख सकते हैं आप, ये फ्रंट साइड का बेडरूम था आगे की तरफ। और अभी हम चल रहा हूँ, मैं चल रहा हूँ छत पर और छत से आपको दिखाता हूँ छत के ऊपर। इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। और अगर कीमत की बात करें तो 29 लाख रुपए, मात्र उनतीस लाख रुपए के अंदर ये मकान आपका हो सकता है। जेडी अप्रूव्ड है, 90% लोनेबल है। तो चलता हूँ अभी और अभी ऊपर जाकर दिखाता हूँ मैं कि ऊपर भी क्या बना हुआ है। ऊपर एक बेडरूम है और एक बाथरूम है। तो देख सकते हैं आप अभी यहाँ पर कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है। और ये आप देख सकते हैं सामने की तरफ यहाँ पे बजरबट डल रहा है, ये जो काम कर रहे हैं। इसी के साथ ये आप देख सकते हैं टॉयलेट और ये ओपन टेरेस है पीछे की तरफ। इसी के साथ में ये आप सकते हैं, देख सकते हैं फ्रंट साइड का बेडरूम, वही सेम साइज है जो नीचे बेडरूम फ्रंट साइड का था। ऊपर फॉल सीलिंग वगैरह काम होगा और वार्डरोब वगैरह। इसी के साथ में आप देख सकते हैं सामने की तरफ अटैच्ड बालकनी है, a big spacious balcony. Balcony बहुत ही शानदार बेहतरीन है। आप देख सकते हैं यहाँ चार आदमी आराम से दो चेयर या तीन चेयर डाल करके बैठ सकते हैं, रेनफॉल का आनंद ले सकते हैं। वहीं सर्दियों में आप धूप का आनंद ले सकते हैं। बहुत ही शानदार है, बहुत ही बढ़िया मकान है। इसी के साथ में ऊपर की तरफ भी देख सकते हैं आप, ये ग्रुप्स बनाए हुए हैं और इसमें वुडन कलर किया जाएगा। तो ये था मकान बेहतरीन शानदार। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब किए और मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे ही और वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय, टेक केयर।